आज की हमारी कहानी है, मैं गूंगी नहीं हूँ, बना दी गई थी। मैं अपनी नानी के यहाँ कभी कभार जा, जाया करती थी। उस समय के गांव और अब के गांव में बहुत फर्क है। लगभग तीस साल पहले की बात होगी। उस समय ज्यादा समझ तो नहीं थी दुनियादारी की, लेकिन लोगों को देखकर उनकी बातों का मतलब थोड़ा थोड़ा समझ आ ही जाता था। तो नानी के ही पड़ोस में एक परिवार रहा करता था। उनकी बड़ी बहू इतनी सुघर और कामकाज में इतनी चतुर कि मोहल्ले पड़ोस के लोग अपनी बहुओं को उसका उदाहरण देते नहीं थकते। देखने में इतनी सुंदर कि चांद भी शर्मा जाए। दो बच्चों के बाद भी उसकी सुंदरता में कोई कमी नहीं आई थी। बहू बहू इतनी सुंदर थी और अपने मायके में इकलौती लड़की थी तो उसके माँ बाप ने उसका नाम प्यार से राजा बेटी रखा था और उस समय ऐसे ही नाम रखे जाते थे, चाहे कोई भी ऋतु हो। बेचारी सुबह के तीसरे पहर से उठ जाती, पहले चक्री में आटा पीसती, फिर कुएं से पानी भरकर लाती, फिर जानवरों का दाना पानी करके गोबर उठाकर खलिहान में ले जाकर कंडे पाथती, फिर स्नान ध्यान करके चूल्हे में लग जाती। वहां से रितति को खेत पर खाना देने जाती, ऊपर से तीन देवर और दो नंदों को भी संभालती, बच्चों को दादी देख लेती, लेकिन वो उस पर भी उसकी सास पान कुंवर उससे खुश नहीं थी। हमसे यही ताना मारती रहती, कुछ नहीं सिखाया माँ बाप ने, ठग लिया इसके माँ बाप, मेरा हीरे जैसा बेटा ये कहीं से भी मेरे बेटे के लायक नहीं है। और पान कुंवर ना तो खुद सुंदर थी और ना ही उसके बेटे, ना ही ना कोई व्यवहारदारी आती और ना बड़ों का सम्मान करना। खूब अनाप शनाप की जमीन थी तो खेती खूब होती, बेटे बस खाकर पड़े रहते, ना कभी कोई काम ना काज। बाप सारी खेती संभालता था और मजदूरी भी रखे थे, क्योंकि पान कुंवर को पसंद नहीं था कि उसके चारे बेटे धूप में काम करें। घर का काम बहू के जिम्मे था और बेटों की शादी तो हो गई थी लेकिन गौना नहीं हुआ था। बेटियां भी कोई भी हाथ ना बटाती भौजाई का। और पान कुंवर देवी को इस बात का बहुत घमंड था कि मेरे चार चार बेटे हैं, खानदान में अभी तक मेरे जैसा कोई भी चार चार बेटों की मां नहीं हुई। लेकिन जो भी हो, बेचारी राजा बेटी का जीवन दुश्वार हो चुका था। सास के ताने ना ताने सुन सुनकर इतनी कोशिश करती सास को खुश करने की, लेकिन पान कुंवर का मुंह ही बना रहता। राजा बेटी के द्वार से कोई साधु भिक्षु खाली हाथ ना लौटता, लेकिन जब पान कुंवर देवी घर में होती तो मजाल है कि किसी को एक लोटा जल भी मिल जाए। राजा बेटी माँ बाप से कहती, वो कहते कि तेरा भाग्य है बेटा, ससुराल है, सब सहना पड़ता है, अब यही तेरा घर है, तेरी अर्थी भी यहीं से निकलेगी। पता नहीं मायके वालों बेटी की गलत सहने की सलाह क्यों देते हैं। बेचारी राजा बेटी बारह साल से तब सह रही थी, लेकिन चूना करती और कभी कभी पान कुंवर अपने बेटे से चुगली लगा देती तो राजा बेटी को बेरहमी के साथ पीट भी दिया जाता था। लेकिन राजा बेटी ना कभी पति और ना कभी सास को कभी भी कुछ गलत नहीं कहा। मोहल्ले पड़ोस के लोग देखते और सुनते तो कहते कि ऐसी लक्ष्मी जैसी बहू मिली है, इसलिए कदर नहीं है। आते ही चूल्हा अलग कर लेती तब पता चलता। गूँगी बहू मिली है, बोलने वाली होती तो अब तक सबको ठिकाने लगा चुकी होती। फिर एक दिन पान कुंवर के बगल वाले घर में कुछ शोर सुनाई दिया। जब घरों से बाहर आ गए तब पता चला कि उसकी बेटी ससुराल नहीं जाना चाहती। ससुराल वालों से तंग आ चुकी है, फिर भी उसे ज़बरदस्ती ससुराल भेजा जा रहा है। और सब लड़की को समझाने में लगे थे कि वो वो ही तुम्हारा ससुराल है, यहाँ कब तक बनी रहेगी? और लड़की चीख चीख कर कह रही थी कि वो नहीं जाएगी। कुछ देर तमाशा यूँ ही चलता रहा, लेकिन उस लड़की की मदद करने सामने कोई नहीं आया। अब राजा बेटी से सहन ना हुआ और घूंघट ओढ़कर द्वार पर निकल आए। लड़की फिर चिल्लाई। अब इस बार राजा बेटी ने अपना घूंघट ऊपर किया, उस लड़की का हाथ थामा और बोली, अब जिसकी हिम्मत है वो इसे ससुराल भेज कर दिखवाए। और पास में खड़े एक बुज़ुर्ग की लाठी भी छीनकर अपने हाथ में ले ली। अब पान कुंवर का गुस्सा साते आसमान पर और बहू को धमकाने लगी। लेकिन राजा बेटी तो अब झांसी की रानी बन चुकी थी और लताड़ सास को कि वो उसका मुँह ही देखते रह गए। वो बोली अच्छा तो ठग लिया मेरे बाप, माँ बाप ने, कुछ नहीं सिखाया मेरे माँ बाप ने। तुमने अपने बेटों को देखा है, शुगर करो कि मैंने शादी कर ली। तुम्हारे बेटे से तो तुम अपने बेटों को हीरा कहती हो ना, हीरा नहीं है, ढोर है, ढोर। अरे इनसे अच्छे तो ढोर ही होते हैं, कम से कम जुगाली करते हैं, ताबला नहा तबला पर नहाते हैं, जंगलों में घूमते हैं और एक दूसरे बेटे ना हो कोई सील है और ना कोई संस्कार। तुम्हारे द्वार से साधु महात्मा भूखे ही लौट जाते हैं। यही तो सिखाया तुमने अपने बेटों को, क्योंकि तुमने तो दान धर्म सीखा ही नहीं कि वो सीखेंगे। तभी राजा बेटी का पति आकर बोला, क्यों तुम क्यों बहुत बोलने लगी है, ज़ुबान आ गई है मुँह में। राजा बेटी बोली, हाँ आ गई है, मैं गूँगी थी नहीं, बना दी गई थी। जितना काम मैं तुम्हारे यहाँ करती हूँ कहीं और करती तो ना जाने कितना कमा लेती, लेकिन मुझे लगता था कि यह मेरा घर है इसलिए कर रही थी, और जिसे भी जो करना है कर ले, लेकिन मैं इस लड़की को ससुराल नहीं जाने दूँगी। और राजा बेटी उस लड़की का हाथ पकड़कर मंदिर की धर्मशाला की ओर चल पड़ी। धर्मशाला में रहने वाली रहने लगी। बहुत मेहनत की और कुछ इसी तरह की लड़कियों को इकट्ठा कर बाँस के पंखे, सूप, डलियाँ बनाने लगी। फिर धीरे धीरे एक छोटा सा कुटीर उद्योग लगा लिया। अब राजा बेटी बहुत बुढ़ी हो चुकी है, लेकिन अब उसका बहुत नाम है। उसने सही समय पर सही फैसला लिया और दूसरों को भी सहारा दिया। अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.